हम बात कर रहे हैं पार्ट बी सेक्शन वन। ये है सैंपल क्वेश्चन पेपर 2021 का जो रिलीज किया है सीबीएसई ने इंफॉर्मेशन प्रैक्टिसेस का। इसमें है consider a given series M one. अब इसमें सीरीज देखिए, ये तो आपको सीरीज बनानी है 45 से लेकर 89 तक। ये जो इंडेक्स है इसके टर्म वन से टर्म फोर दिए हैं। नॉर्मली इंडेक्स नहीं आते, अगर आप नहीं करते तो zero one two three four आ जाता, लेकिन आपको प्रोग्राम लिखना है पाइथन पैंडाज में ताकि ये सीरीज आप क्रिएट कर सकें। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले आप देखिए इंपोर्ट पैंडाज एज पीडी, तो आप पीडी के साथ काम करेंगे। पीडी में आप सबसे पहले ये जो एम वन है इसमें आपने कहा पीडी डॉट सीरीज, क्योंकि एम वन बना रहे हैं आप एक सीरीज, इसमें पीडी डॉट सीरीज में आप पहले नंबर डाल दीजिए, ये नंबर हो गए है ना, एक लिस्ट के तौर पे एक नंबर डाल दीजिए। उसके बाद आपको ये जो स्पेसिफाई करने हैं इंडेक्सेस, यहां पर आप इंडेक्स स्पेसिफाई करेंगे टर्म वन से लेकर टर्म फोर तक, बस आपकी सीरीज बन जाएगी। इसमें है state any two differences, state any two differences between single rows and multiple row function. अब इसको थोड़ा समझने की कोशिश करिएगा, इसका उत्तर हम देंगे। दो डिफरेंसेस बताने हैं between single row function and multiple row function. अब एक टेबल में ये रोज होती है, तो किसी एक रो पे जब काम हो और जब मल्टीपल एक से ज्यादा रोज पे एक साथ काम हो, उसके बारे में पूछा जा रहा है। ठीक है, तो क्लियर बात है कि जो एक रो वाले फंक्शन, जैसे मैं आपका एग्जांपल भी दे देता हूं यहाँ पे, जैसे हमारा नाम लिखा हुआ है, जैसे ए है किसी का नाम, बी है या सी है, यहाँ पर हमने 21 एज दे दी, 22, 23, ऐसे जेंडर बता दिया, फीमेल, फीमेल, मेल। तो ये एक रो हो गया जिसमें ए है, उनकी 21 उम्र है और जो एक फीमेल है। यहाँ पर सी रो जो है उसमें एक मेल है जिनकी उम्र 23, यहाँ मेल दिख रहा है। तो सिंगल रो फंक्शन ऐसे फंक्शन होते हैं जो एक रो पे काम करेंगे, जबकि जो मल्टीपल रो रो वाले फंक्शन है वो एक से ज्यादा रोज पे, एक से ज्यादा रिकॉर्ड पे काम करेंगे। देखिए सिंगल रो जो फंक्शन होता है जो आपको आउटपुट देगा, जो आपको रिजल्ट देगा, वो हर एक रो के हिसाब से देगा, इस रो का क्या आउटपुट होगा, इस रो का क्या आउटपुट होगा। लेकिन जो मल्टीपल रो फंक्शन है वो आउटपुट तो एक ही देगा, लेकिन जिन जितने रोज के बारे में बात की, जैसे मान लीजिए मल्टीपल का एग्जांपल देता हूं आपको, आपसे पूछा गया कि भाई इसमें बताओ जो सेकंड कॉलम है या फिर कहीं ये रोज में एज सबसे ज्यादा किसकी है, तो 21, 22, 23 में 23 आ जाएगा। तो मल्टीपल रो में इसने देखा, क्योंकि ये रो वन है, ये रो टू है, ये रो थ्री है, मल्टीपल रो में देखा और 23 एज निकाली, फिर आपको दिया। ओके, अगर यहीं पे मान लीजिए एक और कुछ होता और ये 25 होता, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो इस 21 और 25 में कंपेयर करने के बाद रिजल्ट जो आता वो सिंगल रो फंक्शन होता, वो मल्टीपल रो पे नहीं कंपेयर कर रहा होता।
What is the difference between the order by and group by clause when used alongside or along with the single uh, select statement? Explain with an example. तो एग्जाम्पल आप वही देंगे जो आपने पहले क्वेश्चन किया है, क्योंकि हमने ग्रुप बाय ऑर्डर बाय के दो तीन क्वेश्चन कर लिए हैं, तो उसी का एग्जाम्पल आप दे सकते हैं, बढ़िया रहेगा। वही लिखा है उसी को आप यहाँ पर थोड़ा सा परिवर्तित करके लिख दीजिए। लेकिन उससे पहले इसका कॉन्सेप्ट समझिए। ये जो एनसीईआरटी ने एग्जाम्पल दिया है, उन्होंने पहले ऑर्डर बाय दिया है, उसके बाद ग्रुप बाय क्लॉज का उत्तर दिया है, जो कि मेरे हिसाब से गलत हो गया। उसका कारण क्या है, देखिए, ये जो सिलेक्ट है फ्रॉम वेयर, ये एक फॉर्मेट होता है, ये ग्रुप बाय वगैरह भूल जाइए अभी। ये सिलेक्ट क्या करता है, जैसे टेबल है, सिलेक्ट क्या करेगा आपको बताएगा कितनी कितनी आपको कॉलम चाहिए, कौन कौन से कॉलम चाहिए। फ्रॉम मतलब इस टेबल का नाम होगा, क्योंकि मल्टीपल टेबल्स हो सकते हैं, है ना, मल्टीपल टेबल हो सकते हैं। ये टेबल वन है, टेबल टू है, तो कौन से टेबल से चाहिए, कौन से टेबल से चाहिए और कितने कॉलम चाहिए। मान लीजिए इसकी केवल दो कॉलम रिजल्ट में चाहिए आपको। और वेयर कंडीशन, कंडीशन क्या है कि अब आपको जो वेयर लगता है वो मल्टीपल रोज पे लगेगा। जैसे मान लीजिए इसकी एज 21 है, इसकी 21 है, 23 है, तो हमने वेयर में लगा दिया एज इक्वल्स 21, तो अब ये रो पे काम करेगा। वेयर सिलेक्ट, ये दो कॉलम आएंगे किस टेबल से, मान लीजिए हमने टेबल टी वन कर दिया इससे, और कौन से कॉलम आएंगे, पहले दूसरा, ठीक। ये सिलेक्ट फ्रॉम वेयर का कंस्ट्रक्ट होता है। अब आगे आइए आप ग्रुप बाय। अब आप क्या करना चाह रहे हैं कि जो रिजल्ट आ रहा है उसको ग्रुपिंग करना चाह रहे हैं। जैसे मान लीजिए आपका मेल और फीमेल है, तो आप करना चाह रहे हैं कि एक रिजल्ट हमारा ये लड़कियों का आ जाए, एक रिजल्ट हमारा लड़कों का और एक लड़कियों का आ जाए। तो आप ग्रुप बाय तब लगाते हैं जब आप ग्रुपिंग करना चाहते हैं, एक एक चीज एक जगह डालना चाहते हैं, एक जगह एक चीज एक जगह डालना चाहते हैं। अब ग्रुप बाय के बाद वेयर नहीं लगता, क्योंकि वेयर इसके वेयर पहले ये सिलेक्ट फ्रॉम वेयर का कंस्ट्रक्ट है। ग्रुप बाय के बाद अगर आप वेयर जैसी कंडीशन डालना चाहते हैं, क्योंकि ग्रुप बाय में भी तो कंडीशन डालना चाहेंगे आप, है ना, हर जगह कंडीशन की बात है कि देखिए अगर बरसात हुई तो हम छतरी लेके जाएंगे, ऐसा एग्जाम हर जगह कंडीशन तो आती है। तो ग्रुप बाय के बाद वेयर तो चलता नहीं है। तो ग्रुप बाय के बाद जो हैविंग है वो कंडीशन का काम करता है। तो हैविंग में आप कंडीशन डाल रहे हैं और हैविंग में कंडीशन में आप बाकायदा यहाँ पर एग्रीगेट फंक्शन पे डालेंगे, जैसे मिनिमम, मैक्सिमम, काउंट, इस सब पे। उसके बाद अब आप देखिए कि जो सिलेक्ट है फ्रॉम वेयर, इसमें असेंडिंग और डिसेंडिंग होता है, मतलब आप चाहते हैं बड़े से छोटा या छोटे से बड़ा आप नंबर को या फिर कि वैल्यूज को किसी तरीके से रो वाइज दिखा दें। लेकिन जब हम ग्रुप बाय, ये अलग कंस्ट्रक्ट है, ये अलग कंस्ट्रक्ट है, ठीक है। जब आप ग्रुप बाय पे आते हैं तो ग्रुप बाय के ग्रुप बाय में आपने हैविंग लगा दिया, और ग्रुप बाय केवल हो सकता है जो सिलेक्ट कॉलम होगा, मतलब अगर हमने सिलेक्ट में कॉलम इतने दो लिए हैं तो ग्रुप बाय केवल इन्हीं कॉलम पे काम करेगा और कॉलम पे काम नहीं कर सकता है। तो ग्रुप बाय पूरी तरह सिलेक्ट से रिलेटेड है। ग्रुप बाय के बाद जो कॉलम आ गया आपने ग्रुपिंग कर दी, हैविंग कंडीशन से केवल वो रिकॉर्ड आ गए जो इस हैविंग से मैच करते हैं। उसके बाद आप चाहते हैं कि ये थोड़ा सा असेंडिंग या डिसेंडिंग में आ जाए तो वहाँ वहाँ असेंडिंग डिसेंडिंग कैसे करेंगे? जो आपने ग्रुपिंग की है किसी कंडीशन के साथ, आप उसको ग्रुपिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए ऑर्डर बाय होता है। ऑर्डर का काम केवल डिसेंडिंग या असेंडिंग में दिखाना होता है। ओके, अब आप चाहिए, पहले मैं ग्रुप बाय क्लॉज बताता हूं। तो ग्रुप बाय क्लॉज ये हम यूज करते हैं, is use to group rows in a given column. तो क्या होता है कि एक कॉलम है, उसकी हमको जैसे यहां पर मेल की बात हो रही है या फीमेल की, मतलब जैसे ये कॉलम है, ये मेल मेल फीमेल, एक और जोड़ देता हूं आपको, यहाँ मेल है। अब आप चाहते हैं ग्रुप करना, तो ये एक मेल, ये तीन मेल है, तो क्या होगा, मेल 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 एक साथ आ जाएंगे और फीमेल का अलग आ जाएगा। क्लियर? तो ग्रुपिंग इसे कहते हैं। और उसके बाद हम एग्रीगेट फंक्शन लगाना चाहते हैं, जैसे इस पूरे पे हमने लगा दिया, इस इन, इन मेल्स में सबसे ज्यादा उम्र किसकी है, इस फीमेल में सबसे कम, एक और फीमेल जोड़ दीजिए, इस फीमेल में सबसे कम उम्र की किस, किसकी है, तो वो लगाते हैं हम हैविंग की, हैविंग यूज करके। और फिर उसके बाद हम इनको ऑर्डरिंग भी कर सकते हैं, मेल की अलग फीमेल की अलग। आपको समझ में आ गया? ये होता है ग्रुप बाय। अब ग्रुप बाय में जैसे मैंने कहा कि जब आपने मेल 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 एक साथ कर लिए, एक, एक ही कॉलम है, उसमें मेल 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 अलग कर लिए, फीमेल फीमेल अलग कर लिए। अब आप चाहते हैं कि ऑर्डर, जैसे कि इनकी उम्र 21 है, ये 23 है, ये मान लीजिए 20 है, और फीमेल की में एज हम ले लेते हैं 21 और 26, नहीं कम ले लेते हैं ज़रा, 19 ले लेते हैं। अब आप चाहते हैं कि भाई हम ऑर्डर बाय करें कि ये जो हमको उम्र आई है, जैसे इनका नाम है ए, इनका नाम बी, इसका सी, डी, ई, हम चाहते हैं ऑर्डर भी कर लें इनको, मेल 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 तो सारे हैं, हम चाहते हैं असेंडिंग में आ जाए। तो अब क्या होगा, इसका रिजल्ट क्या आएगा देखिएगा, जब हम ऑर्डर बाय करेंगे तो इस, इसकी इनकी एज सबसे कम, मेल को देखिए 20, ये हो गई 21, ये हो गया आपके 23, असेंडिंग में कर दिया तो 20 किसकी एज थी, सी, अब यहाँ आ जाएगा। 21 किसकी थी, ये ए यहाँ आ जाएगा, 23 किसकी थी, बी यहाँ आ जाएगा। इसी तरीके से यहाँ देख लीजिए असेंडिंग ऑर्डर में है तो पहले ये फीमेल जो है 19 वाली उम्र की आएंगी, ये ई आ जाएंगी पहले, और फिर आएगा 21, इनकी उम्र हो जाए, ये हो जाएगी अभी सी डी। तो ये ऑर्डर बाय करता है। ऑर्डर बाय का मतलब ये है कि असेंडिंग या डिसेंडिंग में आप ला रहे हैं, तो इसका मतलब ये है ऑर्डर बाय क्लॉज करता है जो टेबल रिलेशन है इसको सॉर्टेड मैनर में असेंडिंग डिसेंडिंग में दिखाएगा, जो कॉलम हमने डिसाइड किए, जो ऑर्डर बाय के, ऑर्डर बाय किस पे काम करता है, ग्रुप बाय पे, और ग्रुप बाय किस पे काम कर रहा है, जो सिलेक्ट कमांड ये जो जो कॉलम लेके आएगा। तो असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर के लिए कॉलम की वैल्यू जो ग्रुप्ड ऑलरेडी है उसको दिखाने के लिए। Consider the decimal value x with the value 8459.2654. Write the commands in SQL to round it off to a whole number. देखिए अगर आप इसको होल नंबर करना चाहते हैं तो सिंपल रोड राउंड फंक्शन करेंगे आप, ठीक है। यहाँ राउंड फंक्शन करेंगे तो यहाँ पर देखिए 8459.2654, अब ये राउंड करेगा सिंपल, तो यहाँ पर डेसिमल के बाद देखा जाएगा कि मतलब इसके बाद देखा जाएगा नंबर क्या है। इसके बाद अगर नंबर जो देखा जाएगा जैसे 92 है तो ये 8459 ही रह जाएगा।
समझ रहे हैं आप? केवल ये इसको राउंड कर देगा। 8459 के बाद या तो फाइव, या तो ये फाइव नाइन ही रहेगा या सिक्स जीरो हो जाएगा। वो डिपेंड करेगा कि इसके बाद ये टू है, मतलब ये फाइव है या फाइव से कम है, फाइव और फाइव से कम, ये, ये फाइव से कम या फाइव से ज़्यादा। इसका मतलब जीरो से लेकर फोर तक तो ये eight zero, eight four five nine रहेगा और फाइव से लेकर नाइन तक ये बन जाएगा eight four six zero. Clear हो गया? अब आइए यहाँ पर rounded off to two two places before the decimal, before the decimal. तो यहाँ पर अगर हम ये प्लस टू भी लगा सकते हैं, माइनस टू भी लगा सकते हैं। अगर हम प्लस टू लगाते हैं तो ये दो हो जाता, इसके बाद पाँच है तो ये आपको दिखाई देता two seven eight four five nine, क्योंकि हमने देखिए टू अगर हम लगाते हैं ऐसे करके इसके बाद टू लगाते हैं तो हमको दो डेसिमल प्लेसेस चाहिए, तो ये दो डेसिमल के प्लस तीसरा जो है पाँच, पाँच है जैसे मैंने बताया, तो ये टू सेवन हो जाता। लेकिन ये माइनस टू का मतलब है कि आप ये चाह रहे हैं, माइनस टू मतलब आप इन दोनों के पहले यानी eight four five nine, minus two मतलब आप इधर पे आ गए, ये दो को हटा दीजिए। इसका मतलब ये है कि अब आप राउंडिंग आप चाह रहे हैं एट फोर, या तो एट फोर ये जीरो जीरो होगा या एट एट फोर ना एट फाइव जीरो जीरो होगा, क्योंकि एट फोर फाइव नाइन इनके बीच में आ रहा है। ओके, तो अब आप देखिए ये फाइव है, ठीक है जी, फाइव मतलब ये इसके हिसाब से राउंड ऑफ होगा ना, माइनस टू मतलब आप जो डेसिमल है उसके दो पहले चले गए, तो फाइव है ये, इसका मतलब ये एट फाइव जीरो जीरो बनेगा, ये आएगा इसका उत्तर, मतलब ये माइनस टू करना पड़ेगा आपको। Consider the following series object S underscore A M T, write the command which will display the name of the furniture having rent greater than 250। तो आपको ये सीरीज दी हुई है जिसका नाम भी आपको बताया गया है, तो उसको हम यूज कर लेंगे, series object S underscore A M T. पहले वाली कंडीशन देखते हैं, फिर अगले कमांड पे जाएंगे। तो देखिए पहला कमांड क्या है, write the command which will display the name of the furniture having rent greater than zero, greater than 250। तो जो एस एम टी है, S S A M T ये जो नाम दिया हुआ है, आपको बस इसका जो कंडीशन है वो यहाँ डाल देना है, जैसे S underscore A M T amount greater than 250 यहाँ डाल देना है बस, और उसके बाद इसको प्रिंट करा देना है, ये काम बन जाएगा। ठीक है, बस ये S A underscore A M T और अंदर कंडीशन दे देनी है, तो आपको ये कमांड इस तरीके से लिखना है। दूसरा है write the command to to name this series as furniture. अब आपने जो सीरीज बनाई है उसका फर्नीचर नाम देना है, तो S dot S underscore A M T, इसकी आप एट्रीब्यूट यूज करेंगे जो कि एट्रीब्यूट आपका नेम होता है, उस नेम में आप ये फर्नीचर डाल दीजिए जो इन्होंने कहा है, सिंगल कोट में डालेंगे। Anjali writes the following command with respect to table employee having fields employee number, name, department, commission. Command एक है, कमांड दो है। She gets the output as 4 for the first command but gets an output 3 for the second command. Select the output with justification. अब आप देखें, पहले उत्तर तो यही है, मैं आपको पहले समझा दूं क्या हो रहा है इसमें।
देखिए एक टेबल इन्होंने बताया, शॉर्ट में लिखूंगा जरा। पहला है फील्ड्स, जो इसकी जो फील्ड्स है इसमें है एम्प्लॉय नंबर, तो ई एन ओ कर देता हूँ, नेम है तो एन कर देता हूँ, डिपार्टमेंट में डी ई पी टी कर देता हूँ। मतलब आपको पूरा लिखना है, पूरा समझना है, मैं तो केवल शॉर्ट में बताने की कोशिश करूँ। कमीशन में सी ओ एम कर देता हूँ। अब देखिए इन्होंने जब कहा select count star from employee, count star क्या करता है, जितने इसमें रोज होंगे, जिसमें एक दो तीन चार, चार रोज है, तो ये सिलेक्ट काउंट स्टार करते ही इस पूरे टेबल जिसका नाम एम्प्लॉय है, उत्तर आ जाएगा इसका चार। लेकिन जब ये करते हैं सिलेक्ट काउंट कमीशन, अब ये काउंट कर रहे हैं कमीशन, इस, इस कॉलम को केवल काउंट कर रहे हैं, इसमें उत्तर आ रहा है इसी टेबल का, इसमें उत्तर आ रहा है तीन। इसका मतलब यह है कि यहां पर एक न एक नल होगा, ठीक है जी। अगर नल है तो काउंटिंग तीन हो जाएगी, दो नल होते तो काउंटिंग हो जाती दो, तीन नल होते तो काउंटिंग हो जाती वन, क्योंकि एक ही क्वांटिटी, जैसे मान लीजिए कमीशन दो हजार रुपये लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये कारण इसका ये बताया गया है कि जो column commission contains a null value and the aggregate function does do not take into account null values. ये जो काउंट है ये एग्रीगेट फंक्शन है, जहां इसको नल मिलेगा उसको नहीं लेगा। काउंट स्टार का मतलब होता है नंबर ऑफ रोज काउंट कर देगा ये, राइट। मतलब कमांड जो पहला है वो कितने रिकॉर्ड्स हैं, रोज मत, रोज मतलब नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स चार हो गए। जो कमांड टू है ये आपको बताता है कितनी इसमें नॉन नल वैल्यूज हैं, तो वो इसने इसको तीन दे दिया। इसका मतलब यहाँ पर दो हज़ार था, यहाँ पर तीन हज़ार होगा, यहाँ पर चार हज़ार होगा, केवल ये नल है, एक नल है इसमें, कोई भी नल मान सकते हैं। Consider the following SQL string pre occupied, write command to display. पहले मैं आपको प्री ऑक्यूपाइड बता दूं ऐसे, ऑक्यूपाइड, तो इसमें मल्टीपल कमांड चलेंगे, आपको निकालना है ऑक्यूपाइड, यहां से यहां तक निकालना है, ठीक है। ये है पहला पोजीशन वन टू थ्री फोर, फोर पोजीशन से निकालना है, four five six seven eight nine ten eleven. तो अगर आप सबस्ट्रिंग लेंगे, प्री ऑक्यूपाइड लीजिए, और सबस्ट्रिंग का मतलब होता है चौथे पोजीशन से सारी चीज दिखा दीजिए आप, तो चौ-, चौथे पोजीशन से आपने सारी चीज दिखा दी, ऑक्यूपाइड आ जाएगा। या फिर एक और आप काम कर सकते हैं, सबस्ट्रिंग या सब एस टी आर दोनों एक ही तरीके की चीजें हैं। इसमें आप प्री ऑक्यूपाइड लिखिए, चार से शुरू कर दीजिए, चार के आगे सब दिखा दीजिए, तो भी प्री, तो भी ऑक्यूपाइड आ जाएगा यहां से यहां तक। एक और चीज है इसमें मिड, मिड का मतलब ये होता है कि आप चार, अच्छा मिड में चार से शुरू कर रहे हैं आप, तो बीच में गए, चार पे आए और चार के बाद आपने कुछ नेक्स्ट नंबर नहीं दिया, तो सीधी सी बात है कि ऑक्यूपाइड पूरा दिख जाएगा। एक राइट का भी कॉन्सेप्ट है, राइट का कॉन्सेप्ट है मतलब आप यहां पर आ जाइए डी पे और यहां से एक काउंट करिए आठ, राइट से चलिए, राइट से दाएं हाथ से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो राइट से चल के आठ काउंट करिए यहां से यहां तक और शो कर दिए, तो भी प्री ऑक्यूपाइड ही, ऑक्यूपाइड ही आएगा। ओके, अब दूसरा पूछा है इन्होंने कप, तो कप आता है बीच में, देखिए यहाँ से यहाँ से लेकर यहाँ तक आ रहा है कप। इसकी पोजीशनिंग देखिए, इसमें अगर हमको सबस्ट्रिंग निकालना है तो हमको छः तक पहुंचना पड़ेगा पहले, और कप एक दो तीन, मतलब छः तक पहुंच के हमको तीन, एक दो तीन, तीन जो कैरेक्टर वो दिखाने हैं। तो उसके लिए सब एस टी आर और सब स्ट्रिंग में बिल्कुल वही काम करेंगे, प्री ऑक्यूपाइड तक करेंगे और छः, छः से शुरू करके तीन दिखा देंगे, यहाँ पर भी छः से शुरू करके तीन दिखा देंगे। एक और तरीका इसका मिड का भी है, मिड में भी यही काम करेंगे, छः तक पहुंचेंगे और तीन इसके दिखा देंगे, तो मिड का भी यही काम है, राइट। ये डबल कोट्स में होता है, ध्यान रखिएगा। अच्छा, इसी तरीके का सवाल और में दिया हुआ है, तो इसको हम कैसे करेंगे? Consider the same string preoccupied, write SQL commands to display the position of the substring cup in the string preoccupied. अब जो पिछला सवाल है उसका थोड़ा उल्टा इन्होंने बताया है, तो अब उसकी पोजीशन दिखानी है आपको। तो ये अगर आप देखें, फिर से मैं प्री ऑक्यूपाइड लिखूंगा, राइट। अब आप देखें, आपको दिखानी है कि भाई पोजीशन क्या है उस सबस्ट्रिंग की, तो यहां पर कप कहां आ रहा है, यहां पर सी यू पी, ये यहां से यहां तक आ रहा है ना, तो one two three four five six, आपका रिजल्ट सिक्स आना चाहिए, बेसिकली ये है। तो आप क्या करेंगे, select I N S T R command आता है और उसमें आप ये जो दिया हुआ है इसको डबल कोट्स में लिखेंगे, इसको भूल जाइए, तो प्री ऑक्यूपाइड डबल कोट्स में कॉमा कप, तो ये आपको ये बता देगा कि प्री ऑक्यूपाइड में कप किस पोजीशन से शुरू हो रहा है, तो आपको वो पोजीशन दिखा देगा। दूसरा ये है the first four letters in the string, तो फर्स्ट लेटर फोर लेटर कैसे कैसे दिखाएगा वो अभी भी हमने सीख लिया। तो जो जो हमने सीखा वो तो हम लगाएंगे लगाएंगे। कैसे, अगर आपको फर्स्ट फोर लेटर दिखाने हैं इस स्ट्रिंग के यहाँ से, तो आप क्या कर सकते हैं, आप क्या करेंगे, जो मैंने आपको सब स्ट्रिंग बताया था उसमें क्या करेंगे, आप सब स्ट्रिंग में S U B S T R करिए और ये S U B S T R I N G पे भी चलेगा। यहाँ पर क्या करेंगे आप, ऐसे करिए प्री ऑक्यूपाइड और यहां पर करिए आप एक, पहले से चलिए और आपको चार लेटर चाहिए तो फर्स्ट से चलेंगे और एक दो तीन चार, तो एक से चलेंगे और चार कैरेक्टर दिखा देंगे। तो ये सबस्ट्रिंग और सब सब एस टी आर दोनों चलेगा इसमें। एक और है इसमें लेफ्ट, ये नया इंट्रोड्यूस अभी मैं कर रहा हूँ। लेफ्ट में क्या है, चलिए मान लीजिए मैंने लेफ्ट यहाँ लिखा हुआ है, तो क्या हम कर रहे हैं, हम यही चीज़ लिखेंगे प्री ऑक्यूपाइड, ये मैं मान लेता हूँ यहाँ पर है, और इसको हम यहाँ चार देंगे। इसका मतलब ये है कि ये सबसे पहले लेफ्ट तक जाएगा, इसके यहाँ पर लेफ्ट तक जाएगा और लेफ्ट से चार उठा के दे देगा आपको, तो बी आर ई ओ यहाँ से लेफ्ट से मिल जाएगा। तो प्री ऑक्यूपाइड यहाँ लिखिए कॉमा चार। तो बहुत सारे तरीके हो सकते हैं।
अब इसमें है आपका consider the following data frame. तो एक काम करते हैं कि इसको अगली बार लेते हैं, ठीक है, क्योंकि लंबा ना हो जाए, आदमी बोर हो जाता है बहुत जल्दी। तो अगला हम अगली बार करते हैं, ठीक है। तब तक ले आगे के हम सवाल अगली बार लेते हैं। तब तक ले शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।